तो साथियों, स्वागत है आप सभी का Study Circle पे और इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं bpsc 2023 के लिए Question Paper set 3 को लेकर और इसमें लगभग हमने 75 क्वेश्चन कवर किया है और विषय गणित या मैथ सब्जेक्ट से हमने भी कोई भी सवाल टच नहीं किया है इसमें, तो देखिएगा। और ये हमारा प्रयास है क्योंकि अब डेट लगभग करीब है एग्ज़ाम का, तो कितनी तैयार हैं आप या अंतिम देख लें आप, है ना। तो पहला सवाल है कि अरुण ने कहा यह लड़की मेरी माता के पौत्र की पत्नी है, तो अरुण उस लड़की का कौन लगेगा, ये आपको बताना है। दादा, पति, पिता, ससुर या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प डी हो जाएगा कि अरुण जो है ये उसका ससुर लगेगा। और प्रश्न नंबर 2 है कि पंचायती राज प्रथम बार अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में प्रारंभ किया गया था, किस स्थान पे? राजस्थान में, कर्नाटक में, केरल में, तमिलनाडु में या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा राजस्थान में ए विकल्प, है ना। और आगे बढ़ें, प्रश्न नंबर तीसरा देखें। प्रश्न नंबर तीसरा भी पंचायती राज से संबंधित है। ये पूछ रहा है कि पंचायती राज किस स्थान के लोगों को वास्तविक स्वराज देने के लिए स्थापित किया गया था? ग्रामीण क्षेत्रों के, जिलों के, महानगरों के, कस्बों के या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प ए हो जाएगा, ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों को वास्तविक स्वराज देने के लिए पंचायती राज की स्थापना की गई थी। और प्रश्न नंबर 4 देखें। प्रश्न नंबर 4 है कि बहुदलीय व्यवस्था के बावजूद लंबे समय तक भारत में राजनीतिक परिदृश्य में कांग्रेस व्यवस्था का आधिपत्य बना रहा, यह किसके द्वारा कहा गया था? विकल्प है डीसी सरकार, हेमचंद्र राय चौधरी, रजनी कोठारी, इरफान हबीब या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे जो ये कथन है ये रजनी कोठारी के द्वारा कहा गया था, तो सही विकल्प सी हो जाएगा, है ना। और प्रश्न नंबर 5 देख लें तो प्रश्न नंबर 5 है कि किस भारतीय राज्य ने उन्नीस सौ उनहत्तर सत्तर में खनिज उत्पादन में करीब बत्तीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत के तौर पर अग्रणी स्थिति बना ली थी। ये बात कर रहे हैं सन 70 के दशक की, 60-70 के दशक की। विकल्प दिए हुए हैं, बिहार है, मध्य प्रदेश है, पश्चिम बंगाल है, झारखंड है और उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो बताना है कि किस भारतीय राज्य के बारे में बात कर रहा है।
तो यहाँ पे सही विकल्प क्या हो जाएगा? ई, उपर्युक्त में से कोई नहीं, क्योंकि ये बात जो हो रही है ये उड़ीसा राज्य की बात हो रही है, है ना। और प्रश्न नंबर छः है कि जे एन टाटा यानी कि टाटा कंपनी जो है उनके फाउंडर ने सिंहभूम में किन दो नदियों के मध्य अपनी लोहे और इस्पात की कंपनी स्थापित की थी? गंडक और कोसी, सुवर्णरेखा और खरकई, गोगरा और गंडक, गोगरा और गंगा, या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प क्या हो जाएगा यहाँ पे? बी, सुवर्णरेखा और खरकई नदी के बीच लोहे और इस्पात की जो टिस्को है ये जमशेदपुर में स्थित है। और आगे बढ़ें, प्रश्न नंबर सात देखें। प्रश्न नंबर सात है कि हरित क्रांति मुख्य रूप से सीमित थी। ग्रीन रिवॉल्यूशन खाद्य और व्यावसायिक फसलों तक, फल और खाद्य फसलों तक, खाद्य फसलों तक, व्यावसायिक फसलों तक, या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा सी, खाद्य फसलों तक हरित क्रांति जो थी ये सीमित थी। और प्रश्न नंबर आठवां देखें। प्रश्न नंबर आठ है कि भारत में सिंचाई के महत्वपूर्ण स्रोत हैं कौन-कौन से? कुएं, तालाबें, नहरें, उपर्युक्त में से एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प क्या हो जाएगा? डी, उपर्युक्त में से एक से अधिक, क्योंकि कुएं, तालाब, नहर ये तीनों ही सिंचाई के स्रोत हैं। और प्रश्न नंबर नौ देखें, आवर्तन के आधार पर ज्वाल ज्वालामुखियों को किसमें वर्गीकृत किया जा सकता है? निष्क्रिय ज्वालामुखी में, विलुप्त ज्वालामुखी में, सक्रिय ज्वालामुखी में, उपर्युक्त सभी में, या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प डी हो जाएगा कि उपर्युक्त सभी को, मतलब ज्वालामुखी को इनमें वर्गीकृत किया जा सकता है। यानी कि ज्वालामुखी तीन प्रकार के होते हैं, निष्क्रिय, सक्रिय और विलुप्त। और प्रश्न नंबर दस देखें। प्रश्न नंबर दस है कि गोदावरी, कृष्णा और कावेरी नदियां हैं, बताना है किन क्षेत्र की नदियां हैं ये। भारत के उत्तर पूर्वी क्षेत्रों में, भारत के केंद्रीय और दक्षिण क्षेत्रों में, भारत के उत्तरी क्षेत्रों में, भारत के दक्षिण क्षेत्रों में, या इनमें से कोई नहीं। बताना है ये कहाँ बहती हैं। तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा कि भारत के केंद्रीय और दक्षिण क्षेत्रों में बहने वाली नदियाँ गोदावरी, कृष्णा और कावेरी हैं। और प्रश्न नंबर ग्यारह है कि भैंसों की उत्तम नस्ल मुर्रा पाई जाती है, कहाँ पाई जाती है ये भैंसों की नस्ल मुर्रा नस्ल? गुजरात के मेहसाणा क्षेत्र में, महाराष्ट्र के पुणे क्षेत्र में, पंजाब और हरियाणा के क्षेत्रों में, या सौराष्ट्र के क्षेत्रों में, या इनमें से कोई नहीं।
तो यहाँ पे सही विकल्प सी हो जाएगा कि पंजाब और हरियाणा के क्षेत्रों में भैंसों की उत्तम नस्ल मुर्रा पाई जाती है। और प्रश्न नंबर बारह देखें तो प्रश्न नंबर बारह है कि योजना आयोग की स्थापना के साथ ही भारत में आर्थिक योजना का युग प्रारंभ हुआ, कब से ये बताना है। यानी कि आर्थिक आयोजना का जो आर्थिक आयोजन जो है उसका युग कब से प्रारंभ हुआ? उन्नीस सौ इक्यावन में, बावन में, अड़तालीस में, उन्नीस सौ पचास में या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प क्या हो जाएगा? ए, उन्नीस सौ इक्यावन में, क्योंकि पहला योजना आयोग जो है पंच, पहला पंचवर्षीय जो है योजना आयोग के द्वारा जो बनाया गया वो उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक था। तो सही विकल्प ए हो जाएगा। और प्रश्न नंबर तेरह है कि भारत में मजदूर संघ आंदोलन स्थायी तौर पर स्थापित हुआ कब से? प्रथम विश्व युद्ध के बाद, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद, उन्नीस सौ सत्रह में, उन्नीस सौ उन्नीस में। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा ई, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि जो मजदूर संघ है भारत के संदर्भ में ये उन्नीस सौ अठारह में पहली बार स्थायी तौर पर स्थापित हुआ वीपी वाडिया के द्वारा, है ना। और प्रश्न नंबर चौदह देखें, प्रश्न नंबर चौदह है कि poverty and un British rule in India किसने लिखी? William Digby, M G Ranade, Surendranath Banerjee, Dadabhai Naoroji या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प डी हो जाएगा, दादा भाई नौरोजी या डी विकल्प। और पंद्रहवां प्रश्न है कि 2011 में भारत में कौन से एकमात्र राज्य ने 1000 पुरुषों पर दस सौ चौरासी या एक हज़ार चौरासी महिलाओं के उच्चतर अनुपात को दर्शाया था? यानी कि प्रति 1000 पुरुषों पर दस सौ चौरासी लिंगानुपात को दर्शाया था। राजस्थान राज्य ने, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प यहाँ पे ई हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि ये बात केरल की हो रही है। और प्रश्न नंबर सोलह देखें तो प्रश्न नंबर सोलह है कि पानी द्वारा उत्पन्न बीमारियों का सीधा प्रभाव किसके लिए जिम्मेदार है? आंत्रज्वर, पैराटाइफाइड, अतिसार बीमारियां, उपर्युक्त में से एक से अधिक या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो सही विकल्प यहाँ पे डी हो जाएगा, उपर्युक्त में से एक से अधिक इन तीनों के लिए सीधा जिम्मेदार है। और प्रश्न नंबर सत्रह है कि भारत में जनगणना कितने वर्षों में की जाती है? एक दशक में, दो दशक में, पाँच वर्ष में, आठ वर्ष में या इनमें से कोई नहीं।
तो यहाँ पे सही विकल्प ए हो जाएगा, एक दशक में। और प्रश्न नंबर अठारह है कि भारत का नेपोलियन किसे कहा गया है? चंद्रगुप्त द्वितीय, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त मौर्य या समुद्रगुप्त, या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प यहाँ डी हो जाएगा, समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा गया है। और प्रश्न नंबर उन्नीस है कि मौर्यों के अंतर्गत भौतिक संस्कृति के प्रसार में कौन सहायता करता था? व्यापारी, बौद्ध साधु, प्रशासक, उपर्युक्त सभी या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प डी हो जाएगा कि ये सभी जो हैं भौतिक संस्कृति के प्रसार में सहायता करते थे। और प्रश्न नंबर बीस है कि आईने अकबरी किसने लिखी? मिनहाज उस सिराज, निजामुद्दीन अहमद, अब्दुल कादिर बदायूनी, अबुल फजल या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प यहाँ पे डी हो जाएगा, अबुल फजल ने आईने अकबरी लिखी थी। और प्रश्न नंबर इक्कीस है कि फिरोज शाह तुगलक के दौरान नहरों को बनाने और रख रखाव के खर्चे किसके द्वारा वहन किए जाते थे? अधिकारी के द्वारा, काश्तकार के द्वारा, राज्य के द्वारा, सिख के द्वारा या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा, राज्य के द्वारा ये खर्चे वहन किए जाते थे। और प्रश्न नंबर बाईस है, स्थायी बंदोबस्त को लागू किया गया था सत्रह सौ तिरानवे में, सत्रह सौ चौरानवे में, सत्रह सौ इक्यानवे में, सत्रह सौ बानवे में या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प यहाँ पे ए हो जाएगा, सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। और प्रश्न नंबर तेईस है कि भारतीय संविधान कितने वर्ष से कम आयु के बच्चों के लिए मुफ्त शिक्षा प्रदान करने पर जोर देता है? बीस वर्ष, चौदह वर्ष, दस वर्ष या अठारह वर्ष, या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प बी हो जाएगा, चौदह वर्ष। और प्रश्न नंबर चौबीस है कि इनमें से किसका भारत में प्रत्यक्ष चुनाव होता है? विधानसभा के सदस्य, राज्यसभा के सदस्य, भारत के राष्ट्रपति, भारत के उपराष्ट्रपति या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प ये हो जाएगा कि विधानसभा के सदस्य का प्रत्यक्ष चुनाव होता है। और प्रश्न नंबर पच्चीस है, प्रश्न नंबर पच्चीस है कि राज्यों के पुनर्गठन की शक्ति किसके पास है?
भारत के सर्वोच्च न्यायालय, भारतीय संसद, भारत के राष्ट्रपति, भारत के प्रधानमंत्री या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा, भारतीय संसद। और प्रश्न नंबर 26 है कि म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन साधारणतः रिक्त स्थान के प्रशासन के लिए स्थापित की जाती हैं, महानगरों के, बड़े कस्बों के, सभी शहरों के, मध्य दर्जे के शहरों के या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प बी हो जाएगा, बड़े कस्बों के प्रशासन के लिए म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का स्थापना किया जाता है। और प्रश्न नंबर 27 है कि किस देश ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में जिम्मेदार प्रगति पर सहयोग करने के लिए यूरोपीय संघ के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए? चीन, न्यूजीलैंड, संयुक्त राज्य अमेरिका, जापान या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा, संयुक्त राज्य अमेरिका ने नवंबर 2022 में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में प्रगति के लिए सहयोग प्रदान करने के लिए यूरोपीय संघ के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किया। तो ये करंट अफेयर से रिलेटेड प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। और प्रश्न नंबर 28 है कि भारत में संविधान संशोधन किसके द्वारा किया जा सकता है? राज्यों के द्वारा, राष्ट्रपति के द्वारा, लोगों के द्वारा, संसद के द्वारा, इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प क्या हो जाएगा यहाँ पे? डी, संसद के द्वारा संविधान संशोधन किया जा सकता है। और प्रश्न नंबर 29 है कि चैत्य भूमि किस नेता का समाधि स्थल है? Sardar Vallabh Bhai Patel, doctor B R Ambedkar, Mahatma Gandhi, Sarojini Naidu या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प बी हो जाएगा, डॉक्टर बी आर अंबेडकर, और ये मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है इनका समाधि स्थल। और प्रश्न नंबर 30 है कि 1 मार्च 2023 को federation of Indian chambers of commerce and industry यानी कि जिसे फिक्की कहा जाता है, उसके महासचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सुरेश धवन, शैलेश पाठक, अरुण चावला, वी रामचंद्र या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प बी हो जाएगा, शैलेश पाठक, जो कि पूर्व आईएएस अधिकारी हैं, इन्हें फिक्की का महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। और प्रश्न नंबर 31 है कि वर्ष 2022 में कुल कितने व्यक्तियों को पद्म पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है? 128, 110, 111, 98 या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प ए हो जाएगा 128, जो तीन श्रेणी में दिए गए हैं, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्म श्री।
प्रश्न नंबर बत्तीस की बात करें तो प्रश्न नंबर बत्तीस है कि संयुक्त राष्ट्र के सत्ताईसवें जलवायु परिवर्तन सम्मेलन यानी कि कॉप 27 का आयोजन कहाँ किया गया था? ऑस्ट्रेलिया, मिस्र, जापान, जर्मनी या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प बी हो जाएगा, मिस्र में किया गया था ये। और प्रश्न नंबर थर्टी थ्री है कि कौन सा केंद्रीय मंत्रालय स्मार्ट समाधान चुनौती और समावेशी शहर पुरस्कार प्रदान करता है? आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय, विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय, ग्रामीण विकास मंत्रालय, गृह मंत्रालय या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प ए हो जाएगा कि आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय जो है स्मार्ट समाधान चुनौती और समावेशी शहर पुरस्कार प्रदान करता है। और प्रश्न नंबर चौंतीस है कि निम्न कथनों में से कौन सा कथन हाथियों के बारे में सत्य है या एलिफेंट के बारे में सत्य है? पहला ये कि हाथी अपने भारी वजन के कारण अधिक आराम करना पसंद करते हैं, और विकल्प बी है कि हाथी दिन में आठ से दस घंटे सोते हैं, और विकल्प सी है, गलती से ये ई लिखा गया है, देख लीजिएगा, कि तीन महीने का हाथी का बच्चा आमतौर पर लगभग दो दो क्विंटल वजन का होता है, और डी है कि एक प्रौढ़ हाथी एक दिन में दो क्विंटल से अधिक पत्तियां तथा डालियां खा सकता है, और अंतिम है इनमें से कोई नहीं। तो बताना है कि इनमें से हाथी के बारे में कौन सा कथन सत्य है। तो यहाँ पे जो सी विकल्प है यानी कि ए बी सी कि तीन महीनों महीने के हाथी का बच्चा आमतौर पर लगभग दो क्विंटल का होता है, ये कथन सत्य है, है ना, और बाकी कथन असत्य हैं। आगे बढ़ें, प्रश्न नंबर थर्टी फाइव को देखें तो प्रश्न नंबर थर्टी फाइव है कि निम्नलिखित में से कौन विटामिन ए का अच्छा स्रोत है? केला, नारियल का तेल, मछली का तेल, चीनी या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प सी हो जाएगा कि मछली का तेल जो है ये विटामिन ए का अच्छा स्रोत है। और प्रश्न नंबर छत्तीस है कि निम्नलिखित में से गूंथे हुए आटे के फूलने का क्या कारण है? कार्बन डाइऑक्साइड का उत्पादन, तेल का हाइड्रोजनीकरण, खमीर का बहुगुणित होना या वसा का पायसीकरण या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प ए हो जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड का उत्पादन। और प्रश्न नंबर सैंतीस है कि रेस्ट्रिक्शन एंजाइम का आविष्कार किसने किया था? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, बर्ग, स्मिथ और नाथन्स, इनमें से एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं।
तो सही विकल्प सी हो जाएगा कि स्मिथ और नाथन्स के द्वारा रेस्ट्रिक्शन एंजाइम का या रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियोस का आविष्कार किया गया था। और प्रश्न नंबर अड़तीस है कि मस्तिष्क जिम्मेदार है किस चीज़ के लिए? हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए, शरीर का संतुलन बनाए रखने के लिए, सोच विचार के लिए, उपयुक्त में से एक से अधिक या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प डी हो जाएगा, उपयुक्त में से एक से अधिक, यानी कि ए, बी और सी ये तीनों जो हैं ये सही हैं। और प्रश्न नंबर उनतालीस है, थर्टी नाइन, कि निम्नलिखित में से कौन सा एक अजैव निम्नीकरणीय पदार्थ है? अजैव अजैव निम्नीकरणीय पदार्थ, कागज, सूती कपड़ा, डीडीटी, खाद या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प बी हो जाएगा कि सूती कपड़ा जो है ये अजैव निम्नीकरणीय पदार्थ है। और अगर हम बात करें कि अजैव निम्नीकरणीय पदार्थ क्या होते हैं, तो ये ऐसे पदार्थ होते हैं जो कि जीवाणु आदि की क्रिया के द्वारा अपघटित नहीं होते हैं, उनको अजैव निम्नीकरणीय कहा जाता है। और प्रश्न नंबर चालीस देख लें कि कमरे में रखा हुआ गमले में लगा पौधा प्रकाश की दिशा में मुड़ जाता है, इस मुड़ने को क्या कहते हैं? या इसको दूसरे तरीके से ऐसे समझें कि क्या कारण है कि किसी अंधेले कमरे में रखा हुआ पौधे का पत्ता सूरज की ओर, मतलब धूप पड़ने पर सूरज की ओर ही मुड़ जाता है, इसको क्या कहते हैं? फोटो पेरियो पेरियोडिज्म या फोटोट्रॉपिज्म या फोटोग्राफिज्म या फोटो फोटोनेस्टिज्म या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प बी हो जाएगा, फोटोट्रॉपिज्म, फोटोट्रॉपिज्म या जिसे हिंदी में कहा जाए तो प्रकाशानुवर्तन कहते हैं, इसकी वजह से ऐसा होता है। और प्रश्न नंबर इकतालीस है कि निम्नलिखित में से किस कारण से भूमिगत जल की कमी नहीं होगी? जंगलों का ह्रास तथा वर्षा की कमी, बी अधिक जल मांग वाली फसलों की खेती, सी वन रोपण, डी ताप ऊर्जा संयंत्र या ई इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा। ध्यान देना है आपको कि वन रोपण की वजह से भूमिगत जल में कमी नहीं होगी, यानी कि पेड़ पौधों या वनों के लगाने से। और प्रश्न नंबर बयालीस है कि मिर्च में तीखापन निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? कैरोटीन, एंथोसाइनिन, लाइकोपिन, कैप्साइसिन या इनमें से कोई नहीं।
तो सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा कि कैप्साइसिन की वजह से मिर्च में जो है तीखापन होता है। और प्रश्न नंबर तिरालीस है कि निम्नलिखित में से कौन सी आनुवंशिक रूप से रूपांतरित फसल है? BT brinjal, golden rice, BT cotton या ये उपर्युक्त में से एक से अधिक या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प डी हो जाएगा क्योंकि जो तीनों जो हैं ये आनुवंशिक रूप से रूपांतरित फसल हैं, तो सही विकल्प डी के उपर्युक्त में से एक से अधिक। और प्रश्न नंबर चौवालीस देख लें। प्रश्न नंबर चौवालीस है कि निम्नलिखित में से थर्मल पावर प्लांट में किस एक का प्रयोग किया जाता है? तापीय विद्युत ऊर्जा घर में, वायु, जीवाश्म ईंधन, यूरेनियम, थोरियम या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे क्या होगा सही विकल्प? सही विकल्प बी हो जाएगा, जीवाश्म ईंधन का प्रयोग किया जाता है। और प्रश्न नंबर 45 की बात करें तो प्रश्न नंबर 45 है कि विद्युत धारा को निम्नलिखित में से किस यंत्र से नापा जाता है या मापा जाता है? वोल्टमीटर, विभवमापी, गैल्वेनोमीटर, एमीटर या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प डी हो जाएगा, एमीटर को या एमीटर से विद्युत धारा को नापा जाता है। और प्रश्न नंबर 46 है कि निम्नलिखित में से किसमें टंगस्टन का प्रयोग किया जाता है? टंगस्टन धातु का प्रयोग कहाँ किया जाता है? पंखे में, टेक्सटाइल उत्पादन में, धातु निष्कर्षण में, विद्युत बल्ब में या इनमें से किसी में नहीं। तो सही विकल्प डी विद्युत बल्ब हो जाएगा। और प्रश्न नंबर सैंतालीस है कि चुंबकीय बल रेखाएं निम्नलिखित में से किससे निकलती हैं? उत्तरी ध्रुव से, चुंबक के केंद्र से, दक्षिणी ध्रुव से, उपर्युक्त में से एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प यहाँ पे ए हो जाएगा कि चुंबकीय बल रेखाएं जो हैं ये चुंबक के उत्तरी ध्रुव से निकलती हैं और दक्षिणी ध्रुव की ओर समाप्त हो जाती हैं। तो सही विकल्प यहाँ पे ए हो जाएगा। और प्रश्न नंबर 48 है कि प्रकाश का प्रकीर्णन देखा जा सकता है, कहाँ कहाँ प्रकीर्णन देखा जा सकता है? विकल्प ए है कि सूर्योदय के समय सूर्य की लालिमा में, और बी है कि सूर्यास्त के समय सूर्य की लालिमा में, और सी है कि आकाश के नीले रंग में, और डी है कि उपर्युक्त में से एक से अधिक, और ई है कि उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प डी हो जाएगा क्योंकि ए, बी और सी ये तीनों कथन सत्य हैं। और प्रश्न नंबर उनचास है कि शून्य प्रतिरोध वाले पदार्थ को निम्नलिखित में से क्या कहेंगे? यानी कि ऐसा पदार्थ जिसका प्रतिरोध जो है वो शून्य है उसे क्या कहेंगे? अतिचालक, अर्धचालक, कुचालक या चालक या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प ए हो जाएगा अतिचालक। और प्रश्न नंबर पचास है कि निम्नलिखित में से कौन सा अम्लीय है? पहला विकल्प है टमाटर, दूध, लेमन जूस, इनमें से एक से अधिक या उपर्युक्त में से कोई नहीं। बताना है कि इनमें से कौन सा अम्लीय है।
तो यहाँ पे सही विकल्प डी हो जाएगा कि उपर्युक्त में से एक से अधिक जो है ये अम्लीय है। तो बता दूं आपको कि टमाटर अम्लीय होता ही है, दूध में भी अल्प मात्रा में अम्लीयता पाई जाती है और लेमन जूस अम्लीय होता ही है। तो सही विकल्प यहाँ पे डी हो जाएगा, उपर्युक्त में से एक से अधिक। और प्रश्न नंबर इक्यावन है कि निम्नलिखित में से सॉरी कास्टिक पोटास का रासायनिक सूत्र क्या है? N H four O H, K O H या एन ए ओ एच या सी ए ओ एच टू या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प बी हो जाएगा, के ओ एच या पोटेशियम हाइड्रोक्साइड को कास्टिक पोटास कहा जाता है। तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा। और प्रश्न नंबर बावन है कि रासायनिक भाषा में मोर्चा या जंग लगना क्या है? केवल फेरिक ऑक्साइड या हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड या हाइड्रेटेड फेरस ऑक्साइड या उपर्युक्त में से एक से अधिक या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर सही विकल्प बी हो जाएगा, हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड, क्योंकि असल में ये वायु में नमी की उपस्थिति के कारण ऐसा लोहे में जंग लगता है। तो सही विकल्प बी हो जाएगा, हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड। और प्रश्न नंबर तिरपन है कि कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन दोनों गैसें होती हैं किस प्रकार की? स्वभाव में अम्लीय, पानी में घुलनशील, हवा से भारी या रंगहीन या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प डी हो जाएगा कि ये दोनों गैस जो हैं रंगहीन होती हैं। और प्रश्न नंबर चौवन है कि लेड सल्फेट का रासायनिक सूत्र है P B S O four, P B two S O four three या P B two S O four या P B S O four two या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प ए हो जाएगा, पी बी एस ओ फोर या ए विकल्प, लेड सल्फेट। और प्रश्न नंबर पचपन है कि विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम क्या है? कोबालामिन, नियासिन, थायमिन, राइबोफ्लेविन या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प यहाँ पे ए हो जाएगा, कोबालामिन। हालांकि कभी-कभी साइनोकोबालामिन भी दे दिया जाता है तो वो भी सही होगा, गलत नहीं, क्योंकि साइन हालांकि जो ये साइनोकोबालामिन है ये संश्लेषित बी ट्वेल्व है, लेकिन वैसे नॉर्मली जो है विटामिन बी ट्वेल्व का नाम जो है कोबालामिन ही है। तो सही विकल्प ए होगा। और प्रश्न नंबर छप्पन है कि निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल क्षार का संकेतक है, यानी कि ऐसा कौन सा चीज़ है जो अम्ल और क्षार दोनों के बारे में बता देता है कि यहाँ पे अम्लीयता बढ़ी है या क्षारीयता या जैसा भी हो। संकेतक इंडिकेटर के बारे में पूछ रहा है, बताना है कौन। सिरका, हल्दी, खाने वाला सोडा, उपर्युक्त में से एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं।
तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा, हल्दी जो है ये अम्ल क्षार का संकेतक है। और प्रश्न नंबर संतावन है कि जब मृदा अति क्षारीय हो, यानी कि मृदा में क्षार, क्षार, क्षारेपन की मात्रा, मात्रा बढ़ गई हो तथा उसमें पौधे नहीं होते हों, तब मृदा की गुणवत्ता में सुधार के लिए इसमें क्या मिलाना चाहिए? कार्बनिक पदार्थ, बिना बुझा हुआ चूना, कैलामाइन का घोल या उपर्युक्त में से एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प ई हो जाएगा, इनमें से कोई भी नहीं, क्योंकि जब क्षारीयता बढ़ती है तो अम्ल मिलाया जाता है। अब इनमें से क्या है, कार्बनिक पदार्थ जो है ये तो है ही नहीं, बिना बुझा चूना इसका स्वभाव जो है क्षारीय प्रकृति का होता है, और कैलामाइन का जो घोल है हालांकि चेहरे पे लगाया जाता है लेकिन इसका स्वभाव भी जो है क्षारीय प्रकार का होता है। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, है ना। और प्रश्न नंबर अंठावन को देखें तो प्रश्न नंबर अंठावन है कि प्रकाश तरंगे जो हैं ये किस प्रकार की तरंगे होती हैं? अनुप्रस्थ तरंगे, अनुदैर्ध्य तरंगे, विद्युत चुंबकीय तरंगे या उपयुक्त में से एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प यहाँ पे ए हो जाएगा कि ये प्रकाश तरंगे जो हैं अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं। और प्रश्न नंबर उनसठ है, फिफ्टी नाइन है कि प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षारक से बने लवण का पीएच मान क्या होगा? सात से अधिक, सात से कम, दस और चौदह के बीच या उपयुक्त में से एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा, सात से कम। और प्रश्न नंबर साठ है कि सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अभिक्रिया से सोडियम क्लोराइड और जल बनते हैं, यानी कि नमक और पानी का निर्माण होता है। ये कौन सी अभिक्रिया है? उदासीनीकरण, विघटन, संयोजन, उपर्युक्त में से एक से अधिक या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो सही विकल्प ए हो जाएगा, उदासीनीकरण प्रकार की अभिक्रिया है ये, है ना। और प्रश्न नंबर सिक्सटी वन है कि ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका प्रायः किसका उपयोग करती हैं? यानी हमारे शरीर की कोशिका जो है जब वो ऊर्जा का निर्माण करती है तो किसका उपयोग करती है? अमीनो अम्ल का, ग्लूकोज का, वसा अम्ल का या इनमें से एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा कि ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका जो है ये ग्लूकोज का उपयोग करती हैं। और प्रश्न नंबर बासठ है कि पीयूष ग्रंथि का क्या कार्य है? विकल्प है पुरुषों में यौन अंगों को विकसित करना, और बी है कि सभी अंगों में वृद्धि को प्रोत्साहित करना, और सी है कि शरीर में चीनी और नमक के स्तर को नियंत्रित करना, और डी है कि उपर्युक्त में से एक से अधिक और ई है कि उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे बताना है कि कौन सा सही है। तो यहाँ पे सही विकल्प डी हो जाएगा, उपर्युक्त में से एक से अधिक। तो ये जो पीयूष ग्रंथि है ये पुरुषों में यौन अंगों को विकसित करती है, सही है, और सभी अंगों में वृद्धि को प्रोत्साहित करती है। तो ए और बी जो इसमें है वो सही है, इसलिए सही विकल्प यहाँ पे डी हो जाएगा। और इसमें सी जो है ये पीयूष ग्रंथि का कार्य नहीं है। खैर यहाँ पे सही विकल्प डी है। और प्रश्न नंबर 63 देखें, 63 है कि मस्तिष्क से के कौन से भाग रक्तचाप को नियंत्रित करते हैं? रीढ़ की हड्डी, खोपड़ी, हाइपोथैलेमस, रीढ़ की हड्डी, खोपड़ी या से, और सेरेब्रम, और सी है कि पोन्स, मेडुला, सेरिबेलम, और डी है उपर्युक्त में से एक से अधिक, या ई है कि उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा कि पोन्स, मेडुला, सेरिबेलम ये मिलके जो है रक्तचाप को नियंत्रित करते हैं, जिससे मुख्यतः जो काम है ये मेडुला का, मेडुला का है, जो कि रक्तचाप को नियंत्रित करता है। तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा। और प्रश्न नंबर चौंसठ है कि भारत ने किस देश के साथ मिलकर net zero innovation virtual centre बनाने की घोषणा की है? रूस, ब्रिटेन, ब्राज़ील, उपर्युक्त में से एक से अधिक या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा, ब्रिटेन के साथ मिलकर भारत ने ये घोषणा की है। और क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, जो बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा और इस पे और जानकारी प्राप्त कर लीजिएगा कि भारत की नौ उद्घाटित संसद में सांसदों के लिए कुल कितनी सीटें हैं? आठ सौ अठासी, बारह सौ बहत्तर, तेरह सौ छब्बीस या उपयुक्त में से एक से अधिक या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही विकल्प जो है बी हो जाएगा बारह सौ बहत्तर। तो ध्यान दीजिएगा, ये पूछ रहा है कि सांसदों के लिए कुल कितनी सीटें हैं, ये कंफर्म नहीं कर रहा है या कंफर्म से नहीं पूछ रहा है कि लोकसभा सांसद के लिए या राज्यसभा सांसद के लिए, कुल सांसद की बात कर रहा है। तो कुल सांसद जो है यहाँ पे सही विकल्प बी हो जाएगा बारह सौ बहत्तर। और यदि ये पूछता कि लोकसभा के सांसद सदस्य, तो लोकसभा का जो सदस्य जो सीटों की संख्या है नए संसद भवन में वो आठ सौ अठासी है, और राज्यसभा के सांसद सदस्यों की जो सीट हैं वो तीन सौ चौरासी है। तो ये ध्यान रखिएगा। और क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स है कि बिहार उद्योग विभाग द्वारा जारी औद्योगिक विकास रैंकिंग 2022 में किस जिले ने सर्वोच्च स्थान प्राप्त किया है? सिवान ने, गया ने, दरभंगा ने या उपर्युक्त में से एक से अधिक या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, सिवान जिले जो है 2022 में औद्योगिक विकास रैंकिंग में सर्वोच्च स्थान पर रहा है। जबकि दूसरे स्थान पर अगर हम बात करें तो पटना रहा है। और बिहार के संदर्भ में जो बिहार का उद्योग विभाग है ये पहली बार औद्योगिक विकास रैंकिंग जारी किया गया है, जिसमें पहला स्थान सिवान और दूसरे स्थान पर पटना। तो यहाँ पे सही विकल्प ए हो जाएगा। और आगे बढ़ें, प्रश्न नंबर 67 देखें तो प्रश्न 67 है कि मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए न्यायालय निम्नलिखित में से किसे जारी कर सकता है? डिक्री को, रिट को, अध्यादेश को, उपर्युक्त में से एक से अधिक या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प क्या होगा? बी, रिट जारी कर सकती है। और 68 नंबर है प्रश्न की निम्नलिखित में से कौन सा बांध महानदी पर स्थित है? बताना है कि महानदी पर किस बांध का निर्माण हुआ है या किया गया है। हीराकुंड बांध, दुधवा बांध, घुमरा पदर बांध या उपर्युक्त में से एक से अधिक या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प ए हो जाएगा, हीराकुंड बांध। और प्रश्न नंबर 69 है कि निम्नलिखित में से सॉरी अल अक्सा मस्जिद जो हाल ही में खबरों में थी किस शहर में स्थित है? तो करंट अफेयर पे भी थोड़ी सी ध्यान रखिएगा और पकड़ रखिएगा, है ना। विकल्प है रोम, जेरूसलम, रियाद, उपर्युक्त में से एक से अधिक या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर सही विकल्प बी हो जाएगा, जेरूसलम में स्थित है ये अल अक्सा मस्जिद। और प्रश्न नंबर 70 की बात करें तो प्रश्न नंबर 70 है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश नाटो का सदस्य है? बेल्जियम, कनाडा, डेनमार्क, उपर्युक्त में से एक से अधिक या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प डी हो जाएगा, उपर्युक्त में से एक से अधिक, क्योंकि बेल्जियम और कनाडा ये जो है नाटो के सदस्य हैं, डेनमार्क नहीं है। बेल्जियम की अगर हम बात करें तो ये इसका मुख्यालय जो है ये बेल्जियम में है, नाटो का मुख्यालय। और प्रश्न नंबर 71 है कि कथन एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य किसके साथ संबंध है? यानी कि एक जो स्लोगन है एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य किसके साथ जुड़ा हुआ है? जी सेवन के साथ, जी ट्वेंटी, ब्रिक्स या उपर्युक्त में से एक से अधिक या उपर्युक्त में से कोई नहीं।
तो यहाँ पे सही विकल्प बी हो जाएगा, जी ट्वेंटी। और आगे बढ़ें सेवेंटी टू कि कौटिल्य किस स्थान में राजनीति विज्ञान और अर्थशास्त्र के प्राध्यापक थे? नालंदा, पाटलिपुत्र, तक्षशिला, उपर्युक्त में से एक से अधिक या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प क्या हो जाएगा? सी। ये कौटिल्य जो थे ये तक्षशिला में राजनीति विज्ञान और अर्थशास्त्र के प्राध्यापक थे, जो कि चाणक्य नाम से भी जाने जाते हैं। और इनकी जो जन्म स्थान है वो पाटलिपुत्र में इनका जन्म हुआ, जबकि इनके अगर शिक्षा दीक्षा की बात करें तो नालंदा महाविद्यालय से इन्होंने शिक्षा ग्रहण की, है ना। तो यहाँ पर सही विकल्प सी हो जाएगा, तक्षशिला। और प्रश्न नंबर 73 है कि बिहार में 1781 के विद्रोह के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यह जमींदारों द्वारा किया गया विद्रोह था, यह किसानों द्वारा किया गया विद्रोह था, या अंग्रेज बिना किसी परेशानी के विद्रोह को कुचलने में सफल रहे, या डी है कि उपयुक्त में से एक से अधिक, या ई है कि उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प डी हो जाएगा, उपर्युक्त में से एक से अधिक। और प्रश्न नंबर चौहत्तरवां है कि भारत में उन्नीस सौ बावन की राष्ट्रीय वन नीति में उल्लिखित देश के कुल भौगोलिक क्षेत्र में वन क्षेत्र का वांछित प्रतिशत कितना होना चाहिए? 25, 33, उनतालीस, उपर्युक्त में से एक से अधिक या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो सही विकल्प बी हो जाएगा, 33% होना चाहिए। और हमारा पचहत्तरवां और अंतिम क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्थानांतरित कृषि का स्थानीय नाम है? स्थानांतरित कृषि या झूम कृषि का स्थानीय नाम है, बताना है। बेवर, दहिया, पोदू, उपर्युक्त में से एक से अधिक या उपर्युक्त में से कोई नहीं। शिफ्टिंग कल्टीवेशन का स्थानीय नाम पूछ रहा है इसमें, तो बना है कि इनमें कौन कौन से सही हैं। तो बेवर, दहिया, पोदू, है ना। तो इस पर सही विकल्प जो है डी हो जाएगा कि उपर्युक्त में से एक से अधिक जो है ये स्थानांतरित कृषि के स्थानीय नाम है। अब थोड़ी सी बात कर लें बेवर की, तो ये बेवर जो है और दहिया ये दोनों मध्य प्रदेश में जो स्थानांतरित कृषि है उसका स्थानीय नाम है, जबकि पोदू जो कि आंध्र प्रदेश के स्थानांतरित कृषि का स्थानीय नाम है। तो साथियों ये था bpsc 2023 के लिए हमारा question paper set 3। I hope कि ये वीडियो आपको काफ़ी हद तक सफल, ए, क्या बोलते हैं, काफ़ी हद तक मदद करने में कारगर रहा होगा। और तो आपसे रिक्वेस्ट है कि ज़रूर चैनल को लाइक करें, साथ ही साथ सब्सक्राइब भी करें। और best of luck for the your exam जो कि 30 सितंबर को होना है। और तो मैं चाहता हूँ कि आप जो भी ले यहाँ से एग्ज़ाम हॉल तक लेके जाएं उसे, और लास्ट की आप रिवीजन जितनी ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा करें। और इसी उम्मीद के साथ नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।